नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल Vedant Learning Point पे। आज आप सभी के लिए डीएलएड सेकेंड ईयर के दूसरे प्रश्न पत्र समाज शिक्षा पाठ्यचर्या एवं बोध के पहले यूनिट शिक्षा की दार्शनिक समझ से रविंद्रनाथ टैगोर के टॉपिक के साथ उपस्थित हूँ। इससे पिछले वीडियो में मैंने गांधी जी का पूरा टॉपिक करवा दिया है, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप टॉपिक को देख लीजिएगा। पेपर नज़दीक हैं, टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूरा टॉपिक अच्छे से देखा कीजिएगा ताकि आपके बहुविकल्पीय, अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय, विस्तृत उत्तरीय सारे प्रश्न जो है तैयार हो जाएं। आइए शुरू करते हैं। एक इकाई से आपका कम से कम पंद्रह से बीस नंबर का पेपर आता ही आता है। देखिए क्या है कि रबीन्द्रनाथ टैगोर, इनका जो जन्म था वो अठारह सौ इकसठ को हुआ था और इनकी मृत्यु अठारह उन्नीस सौ इकतालीस को हुई थी। ठीक है, आगे देखते हैं। यहाँ पे आपको डीएलएड सेकेंड ईयर के पूरे नोट्स फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहे हैं, तो चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। रविंद्रनाथ टैगोर का जन्म देवेंद्र नाथ टैगोर और शारदा देवी के संतान के रूप में सात मई सन अठारह सौ इकसठ को कोलकाता के जोड़ासांको ठाकुरबाड़ी में हुआ। उनकी विद्यालय की पढ़ाई प्रतिष्ठित सेंट जेवियर स्कूल में हुई। उन्होंने बैरिस्टर बनने की चाहत में सन अठारह सौ अठहत्तर में इंग्लैंड के ब्रिजोन में पब्लिक स्कूल में नाम दर्ज कराया। ध्यान से सारी चीज़ें देखिएगा। उन्होंने लंदन विश्वविद्यालय में कानून का अध्ययन किया, लेकिन सन अठारह सौ नब्बे में बिना डिग्री प्राप्त किए ही स्वदेश आ गए। सन अठारह सौ तिरासी में मृणालिनी देवी के साथ इनका विवाह हो गया। इनकी जो प्रमुख कृतियां हैं वो हैं गीतांजलि, गोताली, गौतीमाल्य, कथाओं कहानी, शिशु, शिशु भोलानाथ, कणिका, क्षणिका, खेया आदि प्रमुख हैं। टैगोर बचपन से ही बहुत प्रतिभाशाली थे। वे एक महान कवि, कहानीकार, गीतकार, संगीतकार, नाटककार, निबंधकार तथा चित्रकार थे। उन्होंने कला की कोई औपचारिक शिक्षा नहीं ली थी। उन्हें प्रकृति से बहुत लगाव था। उनका मानना था कि विद्यार्थियों को प्राकृतिक वातावरण में ही पढ़ाई करनी चाहिए। वे गुरुदेव के नाम से प्रसिद्ध हैं। कौन? रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव के नाम से भी जाना जाता है। वे अकेले ऐसे कवि हैं जिनकी लिखी हुई दो रचनाएं भारत और बांग्लादेश का राष्ट्रगान बनी। उनकी अधिकतर रचनाएं आम आदमी पर केंद्रित हैं। उनकी रचनाओं में सरलता, अनूठापन एवं दिव्यता है। उन्होंने भारतीय संस्कृति में नई जान फूंकने में महत्वपूर्ण भूमिका के का निर्वहन किया है। उन्होंने अपनी पहली कविता आठ वर्ष की छोटी आयु में ही लिख दी थी। जब उनकी रचनाओं का अंग्रेजी अनुवाद होने लगा तब संपूर्ण विश्व को उनकी प्रतिभा के बारे में पता चला। इस महान रचनाकार ने दो हज़ार से भी अधिक गीत लिखे। कितने? दो हज़ार से अधिक।
सन 1919 में हुए जलियांवाला बाग हत्याकांड की टैगोर ने निंदा की और इसके विरोध में उन्होंने अपना सर का खिताब लौटा दिया। उनको सर का खिताब मिला हुआ था जो उन्होंने लौटा दिया। कब? जलियांवाला बाग में जो हत्याकांड हुआ था उस पर। इस पर अंग्रेजी समाचार पत्रों ने टैगोर की बहुत निंदा की। टैगोर की कविताओं का सबसे पहले विलियम रोथेनस्टाइन ने पढ़ा और ये रचनाएँ उन्हें इतनी अच्छी लगी कि उन्हें पश्चिमी जगत के लेखकों, कवियों, चित्रकारों और चिंतकों से टैगोर का परिचय परिचय कराया। काबुलीवाला मास्टर साहब और पोस्टमास्टर ये उनकी कुछ प्रमुख प्रसिद्ध कहानियाँ हैं। उनकी रचनाओं के पात्र रचना समाप्त होने तक असाधारण बन जाते हैं। उन्होंने अपने जीवन के उत्तरार्ध में चित्र बनाने प्रारंभ किए और उनकी कलाकृतियाँ भी उत्कृष्ट थीं। सन 1902 से 1907 के मध्य उनकी पत्नी और दो संतानों की मृत्यु का दर्द इसके बाद भी उनकी रचनाओं में साफ झलकता है। टैगोर और महात्मा गांधी के बीच में सदैव वैचारिक मतभेद रहे। इसके बाद भी वे दोनों एक दूसरे का बहुत सम्मान करते थे। टैगोर ने जीवन की प्रत्येक सच्चाई को सहजता के साथ स्वीकार किया और उनके अंतिम समय तक सक्रिय रहे। सात अगस्त सन 1941 को यह महान व्यक्तित्व इस संसार को छोड़कर चला गया। सात अगस्त के दिन इनकी पुण्यतिथि भी मनाई जाती है। रविंद्रनाथ टैगोर शिक्षा शास्त्री के रूप में अपने स्वयं के प्रयास से प्रकट हुए। अपने इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए उन्होंने विश्व भारती की स्थापना की। यह उनके जीवन के अनुभवों का सार्थक परिणाम था। उनका संबंध ऐसे परिवारों में से था जो सभी प्रकार से गतिशील विचारों और कार्यों तथा विभिन्न सामाजिक सांस्कृतिक आंदोलनों का केंद्र था। उनके परिवार के सभी सदस्य अच्छी बातों के जानकार थे, जैसे दर्शन, विज्ञान, संस्कृत, कविता एवं कला, संगीत, नाटक, राष्ट्र निर्माण, समाज सुधार, व्यापार व्यवसाय और आध्यात्मिक अनुवाद। टैगोर में तीव्र विविधता ग्रहण करने की शक्ति थी। उन्होंने इन बातों को बड़ी सरलता से ग्रहण करके अपना लिया। टैगोर में और भी ऐसे अनेक गुण थे जिन्होंने उनको महान शिक्षा शास्त्री बना दिया। उनकी बुद्धि इतनी तेज थी कि वे सरलता से अपने कार्य को बना सकते थे। उन्हें विज्ञान तथा मानव शास्त्रों का बहुत ज्ञान था। वे भारतीय आदर्शों के समर्थक थे। पाश्चात्य विचारों के प्रति वे जागृत थे। उन्होंने रूसो के प्रकृतिवादी विचारधारा, फ्रोबेल की किंडरगार्टन पद्धति तथा जॉन डीवी की शैक्षणिक विचारधाराओं में विभिन्न विशेषताओं को देखा।
ये मॉन्टेसरी की पद्धति करा चुकी हूँ मैं, जॉन डीवी करा चुकी हूँ, ये आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। रूसो का भी टॉपिक करा चुकी हूँ। किंतु उनके विचारों को प्रत्येक स्थिति में सत्य नहीं माना, ना ही पाश्चात्य शैक्षिक विचारों का अंधानुकरण किया और ना ही अपने विद्यालय को किसी पाश्चात्य शिक्षा प्रणाली पर आधारित किया। उन्होंने अपने शिक्षा सिद्धांतों की खोज स्वयं की। उनके शैक्षिक विचार उनके स्वानुभव पर आधारित थे। उनकी बुद्धि इतनी तीव्र थी कि वे अपनी बुद्धि के सहारे किसी भी विषय की तह में बैठ सकते थे। किसी पदार्थ की मूल प्रकृति एवं उसके वास्तविक स्वरूप का पता लगा लेने में वे सिद्धहस्त थे। उनकी बुद्धि का यही कमाल था कि जिस समय भारतीय शिक्षा के क्षेत्र में पश्चिम का अनुकरण करने में सभी लगे हुए थे, उस समय वे आधुनिक भारत के, आधुनिक भारतीय जीवन के अनुकूल एक शिक्षा प्रणाली की खोज कर रहे थे। जिस समय भारतीय विश्वविद्यालयों में पश्चिमी सिद्धांतों को दिव्य मानकर आत्मसात किया जा रहा था, उस समय गुरुदेव शिक्षा के नए सिद्धांतों का पता लगाने में जुटे हुए थे। इसके बाद जो टैगोर का अगला टॉपिक रहेगा वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में कराऊंगी। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। आप सभी का दिन शुभ हो। अच्छे से तैयारी आप लोग करिए ताकि अच्छे मार्क्स से आप लोग पास हो जाए।